हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड संस्कृत का चतुर्थः पाठः, जिसका नाम है मम शरीरम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो एरो बना है उसमें लिखा है शिरः। शिरः मीन्स होता है सिर। मस्तकम, मस्तकम मीन्स होता है माथा। नयनम, नयनम मीन्स होता है आँख। कर्णः, कर्णः मीन्स कान। नासिका, नासिका मीन्स नाक। ओष्ठः, ओष्ठः मीन्स होंठ। ग्रीवा, ग्रीवा मीन्स गर्दन। स्कंदः, स्कंदः मीन्स होता है कंधा। वक्षः, वक्षः मीन्स छाती। अब है भुजा, भुजा मीन्स होता है बाह। उसके बाद है उदरम, उदरम मीन्स होता है पेट। अब है हस्तः, हस्तः मीन्स हाथ। और है अंगुली, अंगुली मीन्स अंगुली। अब है जंघा या उरु, जंघा या उरु का मतलब होता है जांघ। अब अंत में है पादः, पादः मीन्स होता है पैर। तो बच्चों, ये थे हमारे शरीर के अंगों के नाम संस्कृत में। अब हम पढ़ेंगे इनके शब्दार्थ। इसमें पहला लिखा है शिरः, शिरः मीन्स होता है सिर। नयनम, नयनम मीन्स आँख। ओष्ठः, ओष्ठः मीन्स होंठ। मस्तकम माथा। कर्णः कान। नासिका नाक। ग्रीवा गर्दन। हस्तः हाथ। अंगुलिः अंगुली। पादः पैर। वक्षः छाती। उदरम पेट। स्कंदः कंधा। तो बच्चों, अब हम चलते हैं अभ्यास प्रश्नावली पर, जिसका पहला प्रश्न है चित्रम दृष्ट्वा अंगानाम नामानि लिखत। मतलब चित्र को देखकर अंगों के नाम लिखने हैं। तो पहला है मस्तकम, मस्तकम मीन्स माथा। शिरः सिर। नासिका नाक। ग्रीवा गर्दन। ओष्ठः होंठ। जंघा जांघ। तो बच्चों, अब है इसका दूसरा प्रश्न, मेलनम कुरुत, मतलब मिलान करना है। अ और ब दो दिए गए हैं, तो इसमें अ का मिलान ब से करना है। तो नंबर पहला है हस्तः, हस्तः का दिया हुआ है हाथ, और इधर दिया हुआ है उदरम, उदरम का है पेट।
अब इसको किस प्रकार करना है देखिए। दूसरा है नासिका को नाक से मिलाना है, भुजा को बाह से मिलाना है, ग्रीवा गर्दन, स्कंधा कंधा, पादः पैर, ओष्ठः होंठ, वक्षः छाती, कर्णः कान। अब है बच्चों तीसरा प्रश्न, शब्दान पूरयत, मतलब जो शब्दों को पूरा करना है। तो नम जैसे इस प्रकार से हम करेंगे, नासिका नासिका, कर्णः शिरः, अंगुली, हस्तः, स्कंदः, मस्तकम और अंत में है उदरम। तो बच्चों जैसे ये अंत में अक्षर हमने अंत में लिखे हैं तो वो खाली स्थान पर भरने हैं। अब देखिए प्रश्न नंबर चौथा, इसमें क्या करना है, निम्नलिखितेषु शब्देषु विसर्ग और विसर्ग का चिन्ह बना हुआ है, योजयित्वा संस्कृत शब्दानि निर्मयत यथा। इसका मतलब है कि निम्नलिखित जो जो शब्द दिए हुए हैं इनमें विसर्ग लगा के नए शब्दों का निर्माण करना है। जैसे दिया हुआ है यथा सुख सुख, तो सुख का क्या हो जाएगा सुखः, और शिक्षक शिक्षक का हो जाएगा शिक्षकः। तो इसी प्रकार सारे जो शब्द दिए हुए हैं उनमें विसर्ग लगाकर इनको शब्द बनाना है। तो जैसे विद्यालय विद्यालयः, मेघ मेघः, मृग मृगः, काक काकः, पिक पिकः, राम रामः, सुरेश सुरेशः, महेश महेशः, चंद्र चंद्रः, कपोत कपोतः, वृक्ष वृक्षः, मनुष्य मनुष्यः, विडाल विडालः। तो बच्चों इस प्रकार हम अपने शरीर के अंगों के नाम संस्कृत में जान सकते हैं। तो बच्चों बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर बच्चों अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और तब तक के लिए बाय बाय।